गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज अपन उस टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आते हैं और हर बार NORCET में एक क्वेश्चन आना फिक्स है और वो आप सभी जानते हैं, बहुत इजी है। और उसमें से जो क्वेश्चन आएगा उसमें से एक, एक नंबर लाना, उसमें से एक या दो क्वेश्चन आना बहुत ही ईजी है। और उसमें से हर बार उस, और इम्पोर्टेंट टॉपिक भी है और हर बार की तरह इस बार भी एक क्वेश्चन या दो क्वेश्चन आना तय माना गया है। तो आज मैं वो टॉपिक लेके आ रहा हूँ आपके सामने, ठीक है। उस टॉपिक का नाम है, पहले अपन पढ़ेंगे असेसमेंट ऑफ न्यूबॉर्न। जैसे कि आपने पहले पढ़ा था पिछली क्लास में कि जो न्यूबॉर्न था उसको अपन ने डिलीवर कर दिया था, ठीक है। उसके बाद उसका असेसमेंट कैसे करना है, नए, जो नया बच्चा जन्म लेता है उसका असेसमेंट करना है अपन को। तो उस असेसमेंट के तहत अपन क्या-क्या पढ़ने वाले हैं वो मैं आपको समझाऊंगा। और उसमें असेसमेंट के तहत बहुत सारी चीज़ें आती है, लेकिन जो इम्पोर्टेंट है चीज़ रखती है, जो सबसे ज़्यादा हर साल क्वेश्चन के अंदर आती है, वो अपन आज पढ़ने वाले हैं। तो पहला नंबर आता है कि असेसमेंट ऑफ न्यूबॉर्न। उसके अंदर जो सबसे, जो मैं बता रहा था कि भाई सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है असेसमेंट ऑफ न्यूबॉर्न के अंदर सबसे ज़्यादा है एक तो रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, और दूसरा नंबर आता है Apgar score. जो Apgar score है उसको प्रायोरिटी रूप में सबसे ऊपर रखा गया है क्वेश्चन के तौर पे, क्योंकि उसमें बहुत सारे क्वेश्चन बनने के चांस रहते हैं। चांस नहीं, हर बार उसके अंदर दो तीन क्वेश्चन आते हैं। तो अपन स्टार्ट करते हैं, फर्स्ट स्टार्टिंग करते हैं असेसमेंट ऑफ न्यूबॉर्न। जो नया बच्चा जन्मा है, ठीक है, उसका असेस करना है, उसको असेसमेंट देना है अपन को, उसको असेस करना है, और वो कैसे किया जाता है वो अपन देखते हैं। फर्स्ट नंबर आता है इनिशियल असेसमेंट। इनिशियल असेसमेंट का अर्थ क्या हो गया, जब नया बच्चा जन्मता है तो उसका जो शुरुआती असेसमेंट होता है, मतलब जैसे ही जन्मा उसका असेसमेंट, जो शुरुआती असेसमेंट होता है वो अपन को करना है। तो वो अपन क्या-क्या करेंगे। The first assessment in the newborn is initial initiation of respiration. सबसे पहले प्रायोरिटी के अंदर अपन देखते हैं कि जो फर्स्ट इनिशियल असेसमेंट होता है उसके अंदर भी जो इनिशियल असेसमेंट होता है वो किस चीज़ का किया जाता है, वो किया जाता है इनिशिएशन ऑफ रेस्पायरेशन का। जो रेस्पायरेशन है उसको प्रायोरिटी रूप में सबसे ऊपर रखा जाता है, अपनी एनक्लेक्स सारी बुक्स के अंदर सबसे ऊपर रखा जाता है रेस्पायरेशन को। उसका रेस्पिरेटरी जो स्टेटस है वो चेक करके अपन को उसका असेसमेंट करना है। और जो रेस्पिरेटरी असेसमेंट है, जो इनिशिएशन असेसमेंट है रेस्पायरेशन का, उसके अंदर जो रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होता है, मतलब एबनॉर्मल कंडीशन है रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस की, उसके अंदर अपन को क्या-क्या देखने, देखने को मिलता है बच्चे के अंदर कि इनिशियल असेसमेंट करते टाइम अपन को क्या-क्या देखना पड़ेगा बच्चों में कि उससे पता लगा सके अपन कि इसके अंदर रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस है या नहीं है, या वो वेलबींग है। तो अपन देखते हैं कि इनिशिएशन ऑफ रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन मतलब सबसे जो पहला असेसमेंट होता है वो है रेस्पिरेशन का। रेस्पिरेशन का इनिशिएशन असेसमेंट करना है अपन को। उसके बाद assessment of sign of respiratory distress. अब जैसे रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस मैंने बताया था कि जो रेस्पायरेशन है उसका, ठीक है, वो प्रॉपर मात्रा में नहीं हो पाता, ठीक है, डिफिकल्टी होती है या एब्सेंस होती है, ठीक है, और वो किस वजह से होती है, उसके अंदर सर्फेक्टेंट अच्छे से नहीं बन पाते या मैच्योर लंग नहीं हो पाते या सर्फेक्टेंट अच्छे से डेवलप नहीं हो पाते बच्चे में, उस वजह से रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस कॉज होती है। तो उसको देखने के लिए अपन इसके अंदर कुछ साइंस होते हैं, उनको देख के पता लगा सकते हैं कि बच्चे के अंदर रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में है, जो न्यूबॉर्न है वो रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में है या नहीं है। फर्स्ट नंबर अपन देखेंगे नेजल फ्लेयरिंग। नेजल फ्लेयरिंग क्या होती है, जो अपनी नॉस्ट्रिल्स होती है, नेजल मतलब जो नोज होती है अपनी नॉस्ट्रिल होती है, ये अगर पूरी बंद है, ठीक है, नेस्ट्रिल मतलब अगर बंद है, क्लोज है, ठीक है, अगर क्लोज है तो उससे क्या होगा, पहले अपन को बच्चे को देखना है इस चीज़ के लिए कि उसकी नॉस्ट्रिल है वो क्लोज है या नहीं है, ठीक है। और ने, नेजल जो फ्लेयरिंग है उससे क्या होता है, अपन जब रेस्पिरेशन करते हैं तो ये जो नाक के जो नथुने जिसको बोलते हैं, ठीक है, ये हल्के से ऊपर नीचे होते हैं। तो उस चीज़ को असेसमेंट करना है देख के कि वो चीज़ नेजल जो फ्लेयरिंग है जो बच्चे के अंदर, ठीक है, वो प्रेजेंट है या नहीं है, ठीक है। उसके बाद अगर क्लोज हुई, ठीक है, जो नाक का जो नेजल फ्लेयरिंग है उसके ऊपर म्यूकस जम गया कुछ हो, ठीक है, म्यूकस जमने से उसको साफ करना, अगर फिर भी क्लोज है तो मतलब वो रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में बच्चा जा सकता है। पहला अपन को चेक क्या करना है, पहला असेसमेंट क्या करना है, देखना है बच्चे को कि नेजल फ्लेयरिंग है या नहीं है। सेकंड नंबर आता है इंटरकॉस्टल रिट्रैक्शन। इंटरकॉस्टल रिट्रैक्शन का अर्थ क्या हो गया, इंटर मतलब अंदर, कॉस्टल मतलब अपनी जो रिब्स होती है वो, और रिट्रैक्शन मतलब धसी हुई, ठीक है। तो इंटरकॉस्टल रिट्रैक्शन का अर्थ क्या हो गया कि जो अपनी जो रिब्स है, ठीक है, जो रिब्स है ये अंदर की तरफ धसी हुई है या नहीं है, मतलब अपन को साफ दिख जाता है कि जो रिब्स है ये ऐसे दिखाई देती है पूरी, ठीक है, अंदर की तरफ, और इसके अंदर बीच में जो एरिया रहता है ये, ठीक है, मास फॉर्मेशन जो अपना रहता है ये अंदर की तरफ धसा रहता है और रिब्स पूरी दिखाई देती है, ठीक है, बीच में से ऐसे, ठीक है। तो उसको क्या बोलते हैं, इंटरकॉस्टल रिट्रैक्शन बच्चे में प्रेजेंट है या नहीं है। अगर प्रेजेंट होगा इंटरकॉस्टल रिट्रैक्शन मतलब वो एबनॉर्मल कंडीशन है, ठीक है। उसके बाद में थर्ड नंबर असेसमेंट क्या करेंगे अपन, थर्ड नंबर हो गया ग्रंटिंग साउंड। ग्रंटिंग साउंड का अर्थ क्या हो गया, जैसे अपन सांस छोड़ते हैं, ठीक है, जब अपन सांस लेके छोड़ते हैं तो उसमें हल्की सी कुछ साउंड आती है, ठीक है, तो उस साउंड को अपन को पहचानना है कि उस सांस छोड़ते टाइम उसके जो एक्सपायरेटरी ग्रंटिंग है, ठीक है, जो सांस छोड़ रहा है तो उसके अंदर ग्रंटिंग साउंड आ रहा है हल्का बहुत जैसे करके साउंड आ रहा है या नहीं आ रहा है, ये चीज़ अपन को चेक करनी है। अगर ये प्रेजेंट है ग्रंटिंग साउंड तो अगर प्रेजेंट है तो वो नॉर्मल है, अगर प्रेजेंट नहीं है तो रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस में जा सकता है। उसके बाद टेकिपनिया, टेकिपनिया देखना है, उसकी जो Heart rate होती है वो देखनी है, ठीक है। उसके बाद उसका साइनोसिस होता है, साइनोसिस मतलब ये देखना है उसको कि बच्चा जो बच्चे का जो कलर है, ठीक है, कलर साइनोसिस का अर्थ क्या हो गया कि प्रॉपर मात्रा में ऑक्सीजन नहीं जा पाती टिश्यू के अंदर, जिससे क्या होता है हाइपोक्सिया होता है। हाइपो हाइपोक्सिया से क्या होता है कि जो टिश्यू के जो है वो क्या करते हैं, वो साइनोसिस में चले जाते हैं। साइनो मतलब उनको प्रॉपर मात्रा में डैमेज होने लग जाते हैं, जिससे क्या होता है ब्लू डिस्कलरेशन शो होता है अपन को, ब्लू डिस्कलरेशन, बच्चे में क्या होता है, साइनोसिस में क्या होगा, बच्चे की पूरी बॉडी के अंदर ब्लू डिस्कलरेशन शो होगा। तो अपन को साइनोसिस के लिए अपन को बच्चे को देखना है। तो जो ये क्या हो गया, इनिशियल असेसमेंट था, असेसमेंट बच्चे का जो फर्स्ट असेसमेंट था वो इनिशियल रेस्पिरेशन था, मतलब रेस्पिरेशन के बारे में बात करनी थी। उसके बाद आता है सेकंड नंबर Apgar score. सबसे ज़्यादा, सबसे पहले अपन इस असेसमेंट किसका करते हैं, रेस्पिरेशन का, ठीक है। ये पांच चीज़ें अपन को एक्सेप्ट करके भी पूछ सकते हैं कौन कौन सी चीज़ें इसमें देखी जाती है बच्चे में, ये नहीं देखी जाती। उसके बाद सेकंड नंबर आता है Apgar score, जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला इंपॉर्टेंट, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट Apgar score, उसके बाद ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है, बच्चे के असेसमेंट के अंदर। तो Apgar score के अंदर क्या है कि Apgar SCORING क्या है कि बच्चे का जो complete head to toe examination होता है उसके अंदर Apgar score को देखा जाता है। अब इसको जो Apgar score है अपन इसको आगे डिस्कस करेंगे। एक टेबल दी आपको दिखाऊंगा यहाँ पे बोर्ड पे, एक टेबल के अनुसार आप पूरा जो Apgar SCORING का जो कंप्लीट डाटा होता है उस टेबल के ही बेस पे आप सारे क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अब Apgar score में बात करते हैं कि discovered by doctor Virginia Apgar. अब जो Apgar score है इसको एक साइंटिस्ट या doctor थी उसने मतलब इसको डिस्कवर किया था, इसको खोजा था, इसलिए उसका doctor Virginia Apgar के नाम पे इसका क्या नाम हो गया, Apgar score. इसमें क्या होता है कि बच्चे को उसकी असेसमेंट के आधार पे कि भाई वो साइनोसिस है या उसके अंदर जो उसकी Heart rate है, ठीक है, वो कितनी आ रही है, उसके अकॉर्डिंग उसको क्या दी जाती है, नंबरिंग दी जाती है। जैसे आप टेस्ट देते हो उसके अंदर नंबरिंग आती है, ठीक है, पुअर है, गुड है, एक्सलेंट है, वैसे ही बच्चे को नंबरिंग दी जाती है, ठीक है। तो ये doctor Virginia थी, इसने Apgar score को खोजा था। कब खोजा था, 1952 के अंदर, 1952 के अंदर। अब जो Apgar score है इसको अपन चेक करते हैं किसी बच्चे के अंदर तो पांच करेक्टरिस्टिक होते हैं, मतलब पांच ऐसी चीज़ें होती है जिससे अपन चेक कर सकते हैं कि इसके अंदर Apgar SCORING है, Apgar SCORING हो। तो पांच करेक्टर कौन कौन से हैं इसके अंदर। फर्स्ट Apgar का जो ये Apgar SCORING है, Apgar की फुल फॉर्म अगर अपन लिखते हैं तो इसके फुल फॉर्म के अंदर ही जो फुल फॉर्म सारे लिखते हैं, इसके फुल फॉर्म के अंदर ही जो पांच करेक्टर आते हैं वो सारे के सारे दिए गए हैं। इसके अंदर पांच करेक्टर के अंदर फर्स्ट नंबर आता है ए। ए का अर्थ हो गया अपीयरेंस या Skin color. Apgar score के अंदर जो ए आता है उसका होता है अपीयरेंस, मतलब अपन के बच्चे की जो स्किन होती है, ठीक है, उसको अपन को देखना है, अपीयरेंस लेना है स्किन का कि उसकी स्किन कैसी है। अगर साइनोसिस है, एक्रोसाइनोसिस है, ठीक है, एक्रोसाइनोसिस का अर्थ क्या, साइनोसिस मतलब ब्लू डिस्कलरेशन हो गया कंप्लीट, ठीक है, और एक्रोसाइनोसिस का अर्थ क्या हो गया कि हल्का बहुत ब्लू, मतलब जो डिस्कलरेशन होता है वो हल्का हल्का दिख रहा है, ठीक है, बीच माइल्ड बीच वाली कंडीशन, ठीक है, और नो नो मतलब नो साइनोसिस मतलब कुछ भी साइनोसिस ब्लू कलर नहीं है। तो अपीयरेंस देखना है, स्किन का कलर देखना है अपन को। उसके बाद जो सेकंड नंबर आता है पी, उसके अंदर क्या देखना है, पल्स देखनी है, उसकी जो Heart rate होती है बच्चे की वो देखनी है कितनी है। नॉर्मल जैसे बच्चे की जो जन्म लेता है उसकी नॉर्मल Heart rate होती है one forty to one sixty, ठीक है, बीट पर मिनट। उसके बाद उसके अंदर ग्रामिस देखना है, ग्रामिस का अर्थ क्या हो गया, रिफ्लेक्स रेस्पॉन्स, ठीक है, बच्चे के अंदर रिफ्लेक्स देखना है कि उसके अंदर रिफ्लेक्स प्रेजेंट है या नहीं है। उसके बाद ए आ गया, ए यानी एक्टिविटी, बच्चे की जो मसल्स होती है, मसल स्टोन होती है, ठीक है, वो मसल स्टोन देखनी है अपन को कि वो कैसी है। अगर वो ठीक है, अच्छे से आ रही है मसल एक्टिविटी, मसल्स एक्टिविटी अच्छे से आ रही है तो बच्चा एकदम नॉर्मल है, उसको इसके अकॉर्डिंग उसको नंबरिंग दी जाती है। वो मैं टेबल बताऊंगा, उसके अंदर नंबर मैं बता दूंगा, ठीक है। उसके बाद लास्ट आता है आर, जिसका अर्थ हो गया respiratory effort, not respiratory rate. इसके अंदर आप रेस्पिरेटरी रेट काउंट नहीं करोगे, इसके अंदर आप काउंट करोगे respiratory effort. Effort का अर्थ क्या हो गया कि बच्चा कितना जोर लगा के जो सांस ले रहा है रेस्पिरेटरी के अंदर, उसके अंदर इसको respiratory effort को गिना जाता है, जबकि रेस्पिरेटरी रेट नहीं गिनी जाती। बहुत बार क्वेश्चन के अंदर या, या तो ये मैंने बहुत सारे क्वेश्चन देखे हैं, ठीक है, उसके अंदर क्या होता है, जो ये पांच करेक्टरिस्टिक्स है इसके अंदर पूछा जाता है कि इसके अंदर एक्सेप्ट कौन सा है और रेस्पिरेटरी जो एफर्ट है इसकी जगह रेस्पिरेटरी रेट लिख दिया जाता है। तो जो आंसर होता है एक्सेप्ट का वो रेस्पिरेटरी रेट है, not effort, ठीक है। उसके बाद अपन आगे आगे इसके बारे में जो मैंने बताई थी कि वो जो टेबल है वो मैं बताऊंगा कि उस किस अकॉर्डिंग अपन बच्चे को कितने नंबर दे सकते हैं। उसके बाद जो Apgar लिखा हुआ है, ठीक है, अब जैसे बच्चा जैसे डिलीवर हुआ, ठीक है, उसके बाद अपन को बच्चे को चेक करना है कि बच्चे के अंदर क्या-क्या है और क्या-क्या नहीं है, कैसे चेक करना है। तो Apgar जो लिखा हुआ है उसके अकॉर्डिंग अपन नहीं चेक करते। Apgar जो लिखा हुआ है उसको Apgar scoring करते टाइम बच्चे के अंदर एक सीक्वेंस फॉलो किया जाता है, ठीक है, सीक्वेंस ऑफ असेस। जो Apgar scoring असेसमेंट करते हैं उसके लिए एक सीक्वेंस है, उसको बोलते हैं पी आर ए जी ए, ठीक है। इस सीक्वेंस के अंदर ये जी Apgar लिखा हुआ है, इसको इस सीक्वेंस के अंदर अपन बच्चे के अंदर चेक करते हैं। उसके बाद आप, मैं आपको अगली जो टेबल है वो दिखाऊंगा, ठीक है। अपन बात कर रहे थे अभी जस्ट थोड़ी देर पहले Apgar score के बारे में। मैंने बताया था कि जो नया बच्चा जन्म लेता है उसके अंदर क्या होता है कि जो सबसे पहले इनिशियल असेसमेंट होता है वो इनिशिएशन ऑफ रेस्पिरेशन, मतलब रेस्पिरेशन को जो चेक किया जाता है उसके अंदर रेस्पिरेशन के बाद जो फर्स्ट सेकंड नंबर आता है प्रायोरिटी वाइज, उसके अंदर अपन चेक करते हैं Apgar scoring. तो जो Apgar scoring के बारे में मैंने बताया था कि एक टेबल दी जाएगी आपको, उसके अंदर जितने भी सारे आपके क्वेश्चन आते हैं इस टेबल के, इस टेबल से बाहर नहीं आते, कोई भी Apgar score का जो भी क्वेश्चन होता है वो इस टेबल से बाहर नहीं आता। तो उसके बारे में अपन मैं बता रहा हूँ कि एक जो टाइमिंग होती है जो Apgar score की, सबसे पहले अपन जो टेबल है उसके बारे में नहीं बात करके एक टाइमिंग पे बात करते हैं, क्योंकि बहुत बार इस टाइमिंग के अनुसार भी क्वेश्चन पूछे गए थे। जो Apgar score का टाइमिंग है, जैसे ही बच्चा जन्म लेता है उसके बाद जो सबसे पहले सबसे सबसे पहले जो वन मिनट होता है, एक मिनट जो सबसे पहले एक मिनट होता है उसके अंदर पहली बार असेसमेंट किया जाता है Apgar scoring का। जो दूसरा असेसमेंट होता है Apgar scoring का वो दूसरे टाइम पाँच मिनट पे किया जाता है, ठीक है। पहले असेसमेंट कब किया जाता है, एक मिनट पे किया जाता है, और दूसरा असेसमेंट किया जाता है पाँच मिनट पे। और सबसे ज़्यादा जो ट्रस्टेबल और रिलायबल और बेस्ट जो स्कोर माना जाता है और सबसे अच्छा माना जाता है वो किसको माना जाता है, या एक मिनट वाले को या पाँच मिनट वाले को। इसका एक क्वेश्चन आया हुआ था कि इनमें से कौन सा जो टाइमिंग है वो बेस्ट रहता है Apgar score के अंदर, और सबसे बेस्ट जो डाटा देखे जाता है इन जो पांच मैंने बताए थे आपको डाटा करेक्टरिस्टिक्स, उसके अंदर जो सबसे बेस्ट डाटा देखा जाता है वो देखा जाता है पाँच मिनट वाला।
तो उसका जो करेक्ट आंसर था वो पाँच मिनट से गया था। और अब अपन बात करते हैं ये जो टेबल मैंने बनाई है इसके रिगार्डिंग, जो टेबल है इसके अंदर जो जितने भी क्वेश्चन सारे बनते हैं इस टेबल से बाहर नहीं जाते। बस ध्यान में रखना होता है इस टेबल के अंदर जो भी डाटा दिया है, जो नंबरिंग दी हुई है उनके बारे में। तो जो नंबरिंग दी हुई है वो कैसे असेसमेंट करता है, असेसमेंट करने का तरीका होता है, मैंने पी आर ए जी ए जो सीक्वेंस बताया था उसके रिगार्डिंग ये अपन असेसमेंट करते हैं। तो Apgar score जो असेसमेंट है उसके बाद नंबरिंग आती है। नंबरिंग के अंदर जीरो एक दो तीन नंबरिंग में दिया जाता है, जीरो जीरो नंबर दिया जाता है, एक नंबर और दो नंबर दिया जाता है। तो इसका कंप्लीट जो नंबर हो गया, कम से कम जो नंबर होता है वो जीरो होता है Apgar score के अंदर, और सबसे ज़्यादा जो नंबर होता है, बेस्ट जो हाईएस्ट नंबर होता है, मैक्सिमम जो नंबर होता है वो कितना होता है, पाँच इंटू दो कर लीजिए, क्योंकि ये पांच कैरेक्टरिस्टिक्स है उसमें से दो दो नंबर सबको दिया जाता है, तो दस नंबर सबसे ज़्यादा मैक्सिमम होते हैं और मिनिमम सबसे कम होते हैं जीरो नंबर। उसके रिगार्डिंग अपन बात करते हैं कि ये पी आर ए जी ए लिखा हुआ है जो सीक्वेंस है उसके रिगार्डिंग सबसे पहले जो कैरेक्टरिस्टिक्स आता है वो आता है Heart rate पे। अगर किसी बच्चे की Heart rate अगर जैसे जन्म लेता है, अगर उसकी Heart rate एबसेंट आती है, जो अपन ने Apgar SCORRING असेसमेंट किया था एक मिनट पे और पाँच मिनट पे, तो उसके रिगार्डिंग अगर एबसेंट आती है तो उसको कितने नंबर दिया जाता है, एक जीरो नंबर दिया जाता है। अगर एबसेंट Heart rate आती है तो उसको जीरो नंबर दिया जाता है। और अगर Heart rate हंड्रेड से कम आती है, जैसे अस्सी हो गई, नब्बे हो गई, ठीक है, अगर हंड्रेड से कम आती है तो उस बच्चे को जो नंबर दिया जाता है Apgar SCORRING के अंदर वो दिया जाता है एक नंबर। उसके बाद जो सेकंड नंबर है, दो नंबर अपन किस, किस, किस वाले बच्चे को देते हैं Heart rate के अकॉर्डिंग, वो देते हैं अगर हंड्रेड से ज़्यादा उसकी Heart rate है, सौ, एक सौ बीस, एक सौ तीस, एक सौ चालीस, एक सौ पचास और एक सौ साठ तक, तो सौ वाली जो Heart rate है उसके अंदर अपन सौ से ज़्यादा अगर आता है, ठीक है, तो उसके अंदर, अंदर अपन नंबर कितने देते हैं, दो नंबर देते हैं। उसके बाद आता है सेकंड नंबर, पी के बाद आता है आर, उसके अंदर अपन चेक करते हैं respiratory effort. ध्यान रखना इस चीज़ का कि जो respiratory effort है वो जो रेस्पिरेटरी जो पूरा जो रेस्पिरेटरी जो एफर्ट लगाता है बच्चा उसके रिगार्डिंग बात हो रही है, ना कि रेस्पिरेटरी रेट के रिगार्डिंग। तो जो respiratory effort है उसके, उसको देखेंगे अपन, उसके अंदर जीरो नंबर किस चीज़ में दिया जाता है कि एपनिया, अगर एब्सेंस ऑफ ब्रीथिंग है, अगर कंप्लीट एब्सेंस है ब्रीथिंग के अंदर, कुछ भी हल्की बहुत भी अगर ब्रीथिंग नहीं कर रहा है बच्चा, तो उसके अंदर उसको अपन नंबर देते हैं जीरो नंबर। सेकंड नंबर अपन बात करते हैं कि अगर किसी बच्चे की हार्ट जो रेस्पिरेटरी रेट होती है, respiratory effort होता है, ठीक है, अगर वो स्लो और इरेगुलर है, रेट नहीं गिनना अपन को, उसकी वो जो respiratory effort है वो देखना है अपन को कि अगर स्लो है और इरेगुलर है, मतलब आ तो रही है लेकिन धीरे धीरे आ रही है और कुछ बिटवीन गैप के अंदर आ रही है, तो उसको अपन नंबर देंगे एक नंबर। सेकंड नंबर अपन बात करते हैं कि जो रेस्पिरेटरी है effort है, वो अगर नॉर्मल respiratory effort चल रहा है किसी बच्चे का, तो उसको अपन नंबर देते हैं दो नंबर।
उसके बाद थर्ड नंबर अपन बात करते हैं Skin color को लेकर। Skin color में क्या बात है कि जो जीरो नंबर आता है, मैंने बताया था कि एक साइनोसिस, एक्रोसाइनोसिस और complete blue, complete pink, sorry, जो कंप्लीट ब्लू है इसको अपन नाम देते हैं साइनोसिस। साइनोसिस का अर्थ क्या हो गया कि कंप्लीट ब्लू है बच्चा, हाइपोक्सिया हो रखा है, क्योंकि अगर ब्रीथिंग नहीं होगी तो साइनोसिस होना फिक्स है, क्योंकि हाइपोक्सिया होगा, ऑक्सीजन नहीं मिलेगा टिश्यू तो टिश्यू को, तो टिश्यू क्या होंगे, डैमेज। तो Skin color के अंदर अपन देखते हैं कंप्लीट ब्लू अगर आता है तो उसका अपन नंबर देते हैं जीरो नंबर। उसके बाद अपन बात करते हैं एक्रोसाइनोसिस। एक्रोसाइनोसिस का अर्थ क्या हो गया, मिडवे। मिडवे मतलब कंप्लीट पिंक भी नहीं है बच्चा और साइनोसिस भी नहीं है, ब्लू भी नहीं है बच्चा और कंप्लीट पिंक में हल्का बहुत क्या है, ब्लू है, मतलब हल्का हल्का ब्लू दिख रहा है अपन को, ठीक है। उसके अंदर क्या है, एक्रोसाइनोसिस वर्ड यूज में लिया जाता है, तो उसके अंदर अपन नंबर देते हैं एक नंबर। सेकंड नंबर आता है कंप्लीट पिंक। अगर बच्चा जैसे ही जन्मा है उसका कलर अगर कंप्लीट पिंक है तो अपन उसको नंबर देते हैं दो नंबर। उसके बाद आता है रिफ्लेक्स। अगर किसी बच्चे के अंदर रिफ्लेक्स होते हैं, रिफ्लेक्स का अर्थ क्या हो गया, जैसे ही बच्चा जन्मता है अपन सब जानते हैं कि जो बच्चा जन्मा है वो सबसे पहले रेस्पिरेटरी जो एफर्ट लगाता है उसके लिए वो क्राई करता है, जिससे क्या होते हैं सर्फेक्टेंट काम करते हैं और उसके जो लंग्स कोलैप्स रहते हैं वो खुलते हैं और उससे वो क्या होता है रेस्पायर, रेस्पायरेशन स्टार्ट करता है। फर्स्ट क्राई के साथ वो रेस्पायरेशन स्टार्ट करता है। अगर उसने ऐसा नहीं किया, कुछ भी क्राई कुछ भी रेस्पॉन्स नहीं आ रहा, तो उसके अंदर अपन उसको नंबर देते हैं जीरो नंबर। अगर ग्रामिस अगर हाइपो एक्टिव है, हाइपो एक्टिव मतलब क्या हो गया, हल्का बहुत हाइपो एक्टिव हो रहा है, हल्का बहुत ग्रामिस या हल्का बहुत रेस्पॉन्स दे रहा है, तो उसको अपन देते हैं एक नंबर। उसके बाद अगर कंप्लीट फुल्ली क्राई है बच्चा, तो फुल्ली क्राई का अर्थ क्या हो गया कि लंग्स आराम से खुल चुके हैं, रेस्पिरेशन हो रहा है, तो उसको क्या होता है फुल क्राई बोलते हैं। फुल क्राई के अंदर अपन बच्चे को नंबर देते हैं दो नंबर। उसके बाद आता है अगला Muscle tone. जो लास्ट आता है वो होता है Muscle tone, जिसके अंदर बच्चे की एक्टिविटी देखी जाती है। एक्टिविटी मतलब क्या हो गया इसका कि इसको उसकी जो हाथ और जो पैर होते हैं वो फ्लेक्शन एक्सटेंशन कितने कर रहे हैं। जैसे ही बच्चा जन्मा है उसके हाथ एक्सटेंशन फ्लेक्शन कितने कर रहे हैं। जो बच्चे की आप देख, बच्चे को आपने देखा होगा कभी कभी हॉस्पिटल में काम किया हो, तो उसके अंदर क्या रहता है, जैसे ही बच्चा जन्म लेता है, क्योंकि जब इंट्रायूटेराइन जो रहती है वो उसके अंदर जो जन्मता है वो अंदर रहता है, ठीक है, तब उसके अंदर फ्लेक्शन रहता है कंप्लीट ऐसे करके। तो जब बाहर निकलता है बच्चा तो उसके अंदर कुछ अपन को फ्लेक्शन देखने को मिलता है। अगर बच्चे के अंदर कुछ भी फ्लेक्शन नहीं दे रहा, कंप्लीट फ्लैसिड है, फ्लैसिड मतलब कंप्लीट कुछ भी रेस्पॉन्स नहीं दे रहा, ठीक है, तो उसके अंदर अपन नंबर देते हैं बच्चे को जीरो नंबर। अगर उसके अंदर सम सम फ्लेक्शन दिख रहा है, हल्का बहुत उसके अंदर क्या दिख रहा है, फ्लेक्शन दिख रहा है हल्का बहुत ही, जो एक्सट्रीमिटी होती है उसके पाँव और हाथ की जो हल्की बहुत फ्लेक्शन दिख रहा है, तो उसका अंदर अपन नंबर देते हैं एक नंबर। और अगर कंप्लीट फ्लेक्शन दिख रहा है, फुल्ली फ्लेक्स्ड है बच्चा, ये क्या इंडिकेट करता है कि वो नॉर्मल बच्चा है। उसके अंदर अपन उसको क्या देते हैं, दो नंबर देते हैं। तो ये हो गया आपका पूरी टेबल जो मैंने आपको बताई थी। इसके अनुसार क्वेश्चन कैसे पूछा जाता है, पूछा जाता है कि बच्चा एक्रोसाइनोस्ड है, उसकी Heart rate हंड्रेड से कम है, ठीक है, और some flexion extremity in the baby या न्यूबॉर्न, तो उसके अंदर अपन ऑप्शन दिया जाता है कि उसके अंदर अपन बच्चे को Apgar SCORING के अकॉर्डिंग कितने नंबर उसको देते हैं। तो इस जो मैंने अभी बोला है कि Heart rate होती है वो हंड्रेड से कम है, एक्रोसाइनोस्ड है और some flex of extremity in the newborn, तो उसके अंदर आंसर होगा एक या जीरो से एक या जीरो से तीन। उसके बाद तो आप, मैंने कुछ तीन लाइनें लिखी है, उसके अंदर आप देखिएगा, अगर बच्चा मिड स्ट्रेस और नॉट स्ट्रेस में है, मतलब स्ट्रेस है हल्का बहुत और उसके अंदर कोई रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस नहीं है, कोई भी डिस्ट्रेस नहीं है बच्चे के अंदर, और मिड स्ट्रेस हल्का बहुत उसको अंदर डिस्ट्रेस है, तो उसको अपन नंबर देते हैं आठ से लेकर दस नंबर तक। जो ये टेबल है उसके अनुसार आठ से लेकर दस नंबर तक उसको देते हैं। तो उसके अंदर क्या होता है, उसको अपन बच्चे को आठ से दस अगर किसी के नंबर आते हैं तो उसको अपन नॉर्मल रूटीन केयर प्रोवाइड की जाती है। उसके बाद सेकंड नंबर आता है अगर मॉडरेट डिस्ट्रेस है, मॉडरेट बोले तो हल्का बहुत एक्रोसाइनोस्ड है, साइनोस नहीं है, एक्रोसाइनोस है, ठीक है, हल्का बहुत ब्लू है या जो हल्का बहुत ब्लू कलर का है, हल्का हल्का, तो उसके अंदर अपन क्या करते हैं, उसको नंबर नंबरिंग दी जाती है चार से लेकर सात नंबर कंप्लीट। ये पांचों जो करेक्टरिस्टिक्स देखे जाते हैं उनके अकॉर्डिंग अपन नंबरिंग देते हैं। तो बच्चा होता है उसको चार से लेकर सात नंबर दी जाती है, और उसके बाद अगर चार से लेकर सात नंबर है तो हल्का बहुत उसको कुछ केयर की ज़रूरत है, तो उसको अपन ओटू थेरेपी भी दे सकते हैं या फिर उसको स्टिमुलेशन दे सकते हैं कुछ भी। जैसे देखा होगा आपने थ्री इडियट फिल्म के अंदर वो बच्चे को उल्टा करके ऐसे या फिर रावण फिल्म के अंदर उल्टा उल्टा करके मारता है, तो वो क्या है एक तरीके से स्टिमुलेशन है कि बच्चा कैसे भी करके क्राई कर जाए, उसके लंग्स खुल जाए और रेस्पिरेशन आराम से हो सके। उसके बाद सीवियर डिस्ट्रेस, अगर बच्चा कंप्लीट डिस्ट्रेस के अंदर है, सीवियर डिस्ट्रेस के अंदर हो गया कि जीरो से लेकर तीन नंबर दिए जाते हैं, जिसके अंदर क्या इमीडिएट रिससिटेशन, अगर जीरो से लेकर तीन नंबर अगर किसी बच्चे में आते हैं न्यूबॉर्न के अंदर जैसे जन्म लेता है, तो उसके अंदर क्या है अपन को सीपीआर स्टार्ट करना पड़ता है। ये जो टेबल मैंने दिखाई है ये टेबल इंडिकेट करती है कोई भी न्यूबॉर्न अगर जन्म लेता है तो उसको अपन को रूटीन केयर देना है या ओनली हल्की बहुत केयर देनी है या फिर कंप्लीट रिससिटेशन उसको प्रोवाइड करवाना है। तो उसके अकॉर्डिंग ये जो टेबल है इसके अकॉर्डिंग दो या तीन क्वेश्चन, एक या दो क्वेश्चन तो आराम से हर एग्जाम के अंदर Apgar SCORING के रिगार्डिंग आते हैं। ये टेबल याद है और जो इसके अंदर ये चीज़ें दी हुई है ये चीज़ें याद है तो वो क्वेश्चन के जो नंबर है वो कोई नहीं छीन सकता अपन से।
तो आज अपन इतनी बात करेंगे, कल एक और वीडियो में अपन जितने भी सारे ब्रीथिंग है, वाइटल साइन है बच्चे के, जैसे Heart rate नॉर्मल कितनी होनी चाहिए, या रेस्पिरेटरी रेट, या स्किन का कलर, रिफ्लेक्स और Muscle tone, ये सारी चीज़ें होती है जो वाइटल साइन होते हैं बच्चे के। बीपी कितनी होनी चाहिए, ब्लड प्रेशर, उनके बारे में अपन कल बात करेंगे जो अगली वीडियो उसके अंदर। और वो भी सारी चीज़ें जो एग्जाम में आने वाली है और आ चुकी है, उन्हीं के बारे में अपन बात करेंगे। आज इतना ही, उसके लिए धन्यवाद, थैंक यू।